चैप्टर छः Tails,You Win. मैं इस चीज़ को तीस साल से पीट रहा हूँ। मुझे लगता है कि सरल गणित है। कुछ परियोजनाएँ काम करती हैं और कुछ नहीं। किसी एक पर विश्वास करने का कोई कारण नहीं है। बस अगले पर जाओ। ब्रैड पिट एक स्क्रीन एक्टर्स गिल्ड अवार्ड स्वीकार करते हुए 1936 में हैंस बर्गग्रेन नाजी जर्मनी से भाग गए। वो अमेरिका में बस गए, जहां उन्होंने यूसी में साहित्य का अध्ययन किया। बर्कले अधिकांश खातों में उन्होंने अपनी युवावस्था में विशेष वादा नहीं दिखाया, लेकिन 1990 के दशक तक बर्गग्रेन किसी भी तरह से अब तक के सबसे सफल कला डीलरों में से एक था। 2000 में बर्गग्रुएन ने पिकासो, ब्रेक्स, क्लेज और मैटिस के अपने विशाल संग्रह का एक हिस्सा जर्मन सरकार को 100 मिलियन यूरो से अधिक में बेच दिया। यह एक ऐसा सौदा था कि जर्मनों ने इसे प्रभावी ढंग से एक दान माना। संग्रह का निजी बाजार मूल्य एक डॉलर बिलियन से अधिक था। ये आश्चर्यजनक है कि एक व्यक्ति बड़ी मात्रा में उत्कृष्ट कृतियों को एकत्र कर सकता है। कला उतनी ही व्यक्तिपरक है जितनी इसे मिलती है। किसी ने कैसे पूर्वाभास किया होगा? प्रारंभिक जीवन में सदी की सबसे अधिक मांग वाली कृतियां क्या बन जाएंगी? आप कौशल कह सकते हैं। आप कह सकते हैं, भाग्य। निवेश फर्म होराइजन रिसर्च की तीसरी व्याख्या है। और यह निवेशकों के लिए बहुत प्रासंगिक है। महान निवेशकों ने बड़ी मात्रा में कला खरीदी, फर्म लिखती है। 19 संग्रह का एक सबसेट महान निवेश के रूप में निकला और उन्हें पर्याप्त रूप से लंबी अवधि के लिए रखा गया था ताकि पोर्टफोलियो को वापसी पर अभिसरण करने की अनुमति मिल सके। पोर्टफोलियो में सबसे अच्छे तत्वों में से बस इतना ही हती है। महान कला डीलर इंडेक्स फंड की तरह काम करते थे। उन्होंने वो सब कुछ खरीदा जो वे कर सकते थे और उन्होंने इसे पोर्टफोलियो में खरीदा, न कि अलग अलग टुकड़े जो उन्हें पसंद आए। फिर वे बैठे और कुछ विजेताओं के उभरने का इंतजार करने लगे। यही सब होता है। शायद बर्गग्रुएन जैसे किसी व्यक्ति ने अपने जीवन में हासिल किए गए निन्यानवे प्रतिशत कार्यों का बहुत कम मूल्य था, लेकिन यह विशेष रूप से मायने नहीं रखता अगर अन्य एक प्रतिशत पिकासो जैसे किसी व्यक्ति का काम हो। बर्गग्रुएन ज्यादातर समय गलत हो सकता है और फिर भी आश्चर्यजनक रूप से सही हो सकता है। व्यापार और निवेश में बहुत सी चीजें इस तरह से काम करती हैं। लंबी पूंछ परिणामों के वितरण के सबसे दूर के छोर का वित्त में जबरदस्त प्रभाव होता है।
जहाँ कम संख्या में घटनाएँ अधिकांश परिणामों के लिए जिम्मेदार हो सकती हैं। इससे निपटना कठिन हो सकता है। भले ही आप गणित को समझ लें, यह सहज नहीं है कि एक निवेशक आधा समय गलत हो सकता है और फिर भी एक भाग्य बना सकता है। इसका मतलब है कि हम कम आंकते हैं कि बहुत सी चीज़ों का असफल होना कितना सामान्य है, जिसके कारण जब वे करते हैं तो हमें ओवररिएक्ट करना पड़ता है। स्टीमबोट विली ने वॉल्ट डिज्नी को एक एनिमेटर के रूप में मानचित्र पर रखा। व्यवसाय की सफलता एक और कहानी थी। डिज्नी का पहला स्टूडियो दिवालिया हो गया। उनकी फ़िल्मों का निर्माण करना बेहद महँगा था और उन्हें अपमानजनक शर्तों पर वित्तपोषित किया गया था। 1930 के दशक के मध्य तक डिज्नी ने 400 से अधिक कार्टून तैयार कर लिए थे। उनमें से अधिकांश छोटे थे, उनमें से अधिकांश दर्शकों द्वारा प्रिय थे और उनमें से अधिकांश ने अपना भाग्य खो दिया। स्नो वाइट और सेवन ड्वार्फ्स ने सब कुछ बदल दिया। 1938 के पहले छह महीनों में इसने जो आठ डॉलर मिलियन कमाए, वो कंपनी द्वारा पहले अर्जित की गई किसी भी चीज़ से अधिक परिमाण का एक क्रम था। इसने डिज्नी स्टूडियो को बदल दिया। कंपनी का सारा कर्ज चुका दिया गया। सभी कर्मचारियों को रिटेंशन बोनस मिला। कंपनी ने बरबैंक में एक नया अत्याधुनिक स्टूडियो खरीदा, जहाँ यह आज भी बना हुआ है। एक ऑस्कर ने वॉल्ट को प्रसिद्ध से पूर्ण विकसित सेलिब्रिटी में बदल दिया। 1938 तक उन्होंने कई सौ घंटे की फ़िल्म का निर्माण किया था। लेकिन व्यावसायिक दृष्टि से स्नो वाइट के तिरासी मिनट ही महत्वपूर्ण थे, जो कुछ भी विशाल, लाभदायक, प्रसिद्ध या प्रभावशाली है, वो एक टेल इवेंट का परिणाम है, एक हज़ारों या लाखों की घटना। और हमारा अधिकांश ध्यान उन चीज़ों पर जाता है जो विशाल, लाभदायक, प्रसिद्ध या प्रभावशाली हैं। जब हम जिस चीज़ पर ध्यान देते हैं, वो एक पूंछ का परिणाम है, तो यह समझना आसान है कि वे कितने दुर्लभ और शक्तिशाली हैं। कुछ पूंछ से चलने वाले उद्योग स्पष्ट हैं। उद्यम पूंजी ले लो। यदि कोई वीसी पचास निवेश करता है, तो वे उम्मीद करते हैं कि उनमें से आधे विफल हो जाएँगे, दस बहुत अच्छा प्रदर्शन करेंगे और एक या दो ऐसे बोनस होंगे जो फंड के रिटर्न का सौ प्रतिशत ड्राइव करते हैं। निवेश फर्म सहसंबंध वेंचर्स ने एक बार संख्या में कमी की। 2004 से 2014 तक 21,000 से अधिक उद्यम वित्तपोषण में से पैंसठ प्रतिशत पैसा खो दिया। ढाई प्रतिशत निवेश ने दस एक्स, बीस एक्स किया। एक प्रतिशत ने बीस गुना से अधिक रिटर्न दिया। आधा प्रतिशत इक्कीस हजार में से लगभग सौ कंपनियों ने पचास गुना या उससे अधिक अर्जित किया। यहीं से उद्योग के अधिकांश रिटर्न आते हैं। यह आप सोच सकते हैं, जो उद्यम पूंजी को इतना जोखिम भरा बनाता है। और वीसी में निवेश करने वाला हर व्यक्ति जानता है कि यह जोखिम भरा है। अधिकांश स्टार्टअप विफल हो जाते हैं और दुनिया केवल कुछ बड़ी सफलताओं की अनुमति देने के लिए पर्याप्त है। यदि आप सुरक्षित, अनुमानित और अधिक स्थिर रिटर्न चाहते हैं, तो आप बड़ी सार्वजनिक कंपनियों में निवेश करते हैं। या तो आप सोच सकते हैं। याद रखें, पूंछ सब कुछ चलाती है। समय के साथ बड़े सार्वजनिक शेयरों में सफलता का वितरण ज्यादा नहीं है, उद्यम पूंजी से भिन्न है। अधिकांश सार्वजनिक कंपनियां बेकार हैं, कुछ अच्छा करती हैं, और कुछ मुट्ठी भर असाधारण विजेता बन जाते हैं जो शेयर बाजार के अधिकांश रिटर्न के लिए जिम्मेदार होते हैं। जेपी मॉर्गन एसेट मैनेजमेंट ने एक बार रसेल 3000 इंडेक्स के लिए रिटर्न का वितरण प्रकाशित किया था। सार्वजनिक कंपनियों का एक बड़ा व्यापक संग्रह 1980.21 से सभी रसेल 3000 स्टॉक घटकों में से 40 प्रतिशत ने अपने मूल्य का कम से कम 70 प्रतिशत खो दिया और इस अवधि में कभी भी ठीक नहीं हुआ। प्रभावी रूप से सूचकांक के सभी रिटर्न 7 प्रतिशत घटक कंपनियों से आए, जिन्होंने कम से कम दो मानक विचलन से बेहतर प्रदर्शन किया। उद्यम पूंजी से आप इस तरह की अपेक्षा करेंगे, लेकिन यह एक उबाऊ विविध सूचकांक के अंदर हुआ। अधिकांश सार्वजनिक कंपनियों की यह थपकी किसी उद्योग को नहीं बख्शती। सभी सार्वजनिक प्रौद्योगिकी और दूरसंचार कंपनियों में से आधे से अधिक अपना अधिकांश मूल्य खो देते हैं और कभी भी ठीक नहीं होते हैं। सार्वजनिक उपयोगिताओं में भी विफलता दर 10 में एक से अधिक है। यहाँ दिलचस्प बात यह है कि सार्वजनिक कंपनी और रसेल 3000 के सदस्य बनने के लिए आपको एक निश्चित स्तर की सफलता हासिल करनी होगी। ये स्थापित निगम है, उड़ान भरने के लिए नहीं, रात रात स्टार्टअप। फिर भी अधिकांश के जीवनकाल को वर्षों में मापा जाता है, पीढ़ियों में नहीं। इन कंपनियों में से एक का उदाहरण लें, रसेल 3000 इंडेक्स के पूर्व सदस्य कैरल को। इसने 1980 और 1990 के दशक की कुछ सबसे बड़ी फिल्मों का निर्माण किया, जिनमें पहली तीन रैम्बो फिल्में, टर्मिनेटर 2।
बेसिक इंस्टिंक्ट और टोटल रिकॉल शामिल हैं। कैरोल को उन्नीस सौ सतासी में सार्वजनिक हुई। हिट के बाद हिट आउट करते हुए यह एक बड़ी सफलता थी। इसने उन्नीस सौ इक्यानवे में राजस्व में आधा अरब डॉलर कमाए। 400 मिलियन डॉलर के मार्केट कैप की कमान संभाली, उस समय का बड़ा पैसा, विशेष रूप से एक फ़िल्म स्टूडियो के लिए। और फिर यह विफल हो गया। ब्लॉकबस्टर बंद हो गए, कुछ बड़े बजट की परियोजनाएँ फ्लॉप हो गईं। और 1990 के दशक के मध्य तक कैरोल को इतिहास बन गया। यह उन्नीस सौ छियानवे में दिवालिया हो गया। स्टॉक शून्य हो गया। आपका दिन शुभ हो। एक विनाशकारी नुकसान। और 10 में से चार सार्वजनिक कंपनियाँ समय के साथ अनुभव करती हैं। कैरोलको की कहानी कहने लायक नहीं है क्योंकि यह अद्वितीय है, बल्कि इसलिए कि यह आम है। यहाँ इस कहानी का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है। द रसेल तीन शून्य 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 एक नौ आठ शून्य के बाद से तिहत्तर गुना से अधिक बढ़ गया है। यह एक शानदार वापसी है। यही सफलता है। सूचकांक में शामिल 40 प्रतिशत कंपनियाँ प्रभावी रूप से विफल रहीं, लेकिन जिन 7 प्रतिशत घटकों ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया, वे युगल को ऑफसेट करने के लिए पर्याप्त से अधिक थे। हैंजबर्गग्रेन की तरह, लेकिन पिकासो और मैटिस के बजाय माइक्रोसॉफ्ट और वॉलमार्ट के साथ। न केवल कुछ कंपनियाँ बाजार की अधिकांश वापसी के लिए जिम्मेदार हैं, बल्कि उन कंपनियों के भीतर और भी पूंछ की घटनाएँ हैं। 2018 में अमेज़न ने एस एंड पी 500 के रिटर्न का 6 प्रतिशत निकाला और अमेज़न की वृद्धि लगभग पूरी तरह से प्राइम और अमेज़न वेब सर्विसेज के कारण है, जो खुद एक कंपनी में टेल इवेंट है जिसने सैकड़ों उत्पादों के साथ प्रयोग किया है, फायर फोन से लेकर ट्रैवल एजेंसियों तक। एप्पल 2018 में इंडेक्स के लगभग 7 प्रतिशत रिटर्न के लिए जिम्मेदार था और यह आईफोन द्वारा अत्यधिक संचालित होता है, जो कि तकनीकी उत्पादों की दुनिया में टेल वाई के समान है। और इन कंपनियों में कौन काम कर रहा है? गूगल की हायरिंग स्वीकृति दर शून्य दशमलव दो प्रतिशत है, 22 फेसबुक की शून्य दशमलव एक प्रतिशत, ट्वेंटी थ्री एप्पल की लगभग दो प्रतिशत है, 24 इसलिए टेल रिटर्न चलाने वाले इन टेल प्रोजेक्ट्स पर काम करने वाले लोगों के पास टेल करियर है। यह विचार कि आपके निवेश पोर्टफोलियो में कंपनियों के लिए कुछ चीजें सबसे अधिक परिणाम देती हैं।
सही नहीं है। यह भी एक निवेशक के रूप में आपके अपने व्यवहार का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। नेपोलियन की सैन्य प्रतिभा की परिभाषा थी। वो आदमी जो औसत काम कर सकता है जब उसके आसपास के सभी लोग पागल हो रहे हों। निवेश में भी ऐसा ही है। अधिकांश वित्तीय सलाह आज के बारे में है। आपको अभी क्या करना चाहिए? और आज कौन से स्टॉक अच्छी खरीदारी की तरह दिखते हैं? लेकिन आज ज़्यादातर समय उतना महत्वपूर्ण नहीं है। एक निवेशक के रूप में अपने पूरे जीवन काल में आप आज या कल या अगले सप्ताह जो निर्णय लेते हैं, वो उतना मायने नहीं रखता जितना आप कम दिनों के दौरान करते हैं। संभावित समय का एक प्रतिशत या उससे कम, जब बाकी सभी लोग आसपास हों तुम पागल हो रहे हो। गौर कीजिए कि अगर आप 1900 से 2019 तक हर महीने एक डॉलर की बचत करते हैं तो क्या होगा? आप उस एक डॉलर को हर महीने यूएस शेयर बाजार में निवेश कर सकते हैं। बारिश या चमक, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि अर्थशास्त्री एक आसन मंदी या नए भालू बाजार के बारे में चिल्ला रहे हैं। आप बस निवेश करते रहें। आइए एक निवेशक को बुलाते हैं जो यह मुकदमा करता है। लेकिन शायद मंदी के दौरान निवेश करना बहुत डरावना है। तो शायद आप अपना एक डॉलर शेयर बाजार में निवेश करें जब अर्थव्यवस्था मंदी में न हो। बेचें सब कुछ जब यह मंदी में है और अपने मासिक डॉलर को नकद में बचाएं। और मंदी समाप्त होने पर सब कुछ वापस शेयर बाजार में निवेश करें। हम इस निवेशक को जिम कहेंगे। या शायद मंदी के लिए आपको डराने में कुछ महीने लगते हैं। और फिर आपको बाजार में वापस आने से पहले आत्मविश्वास हासिल करने में कुछ समय लगता है। मंदी न होने पर आप शेयरों में एक डॉलर निवेश करते हैं, मंदी शुरू होने के छह महीने बाद बेचते हैं और मंदी खत्म होने के बाद छह महीने में वापस निवेश करते हैं। हम आपको टॉम कहेंगे। समय के साथ इन तीन निवेशकों के पास कितना पैसा होगा? मुकदमा चार लाख पैंतीस हजार पाँच सौ इक्यावन डॉलर के साथ समाप्त होता है। जिम के पास दो लाख सत्तावन हजार तीन सौ छियासी डॉलर है। टॉम दो लाख चौंतीस हजार चार सौ छिहत्तर डॉलर। मुकदमा एक मील से जीत जाता है। 1900 और 2019 के बीच 1428 महीने थे। उनमें से सिर्फ 300 से अधिक मंदी के दौरान थे। इसलिए अर्थव्यवस्था के मंदी के दौर में या उसके करीब 22 प्रतिशत समय के दौरान उसे शांत रखने से सू को जिम या टॉम की तुलना में लगभग तीन चौथाई अधिक धन प्राप्त होता है। एक और हालिया उदाहरण देने के लिए 2008 के अंत और 2009 की शुरुआत में कुछ महीनों के दौरान आपने एक निवेशक के रूप में कैसा व्यवहार किया, इसका आपके जीवन भर के रिटर्न पर 2000 से 2008 तक किए गए सभी कार्यों की तुलना में अधिक प्रभाव पड़ेगा। पुराने पायलट ने चुटकी ली है कि उनकी नौकरी घंटों और घंटों की ऊब है जो सरासर आतंक के क्षणों से घिरी हुई है। निवेश में भी ऐसा ही है। एक निवेशक के रूप में आपकी सफलता इस बात से निर्धारित होगी कि आप आतंक के विराम चिन्हों पर कैसे प्रतिक्रिया देते हैं, न कि क्रूज नियंत्रण पर बिताए गए वर्षों से। एक निवेश प्रतिभा की एक अच्छी परिभाषा वो पुरुष या महिला है जो औसत काम कर सकता है जब उनके आसपास के सभी लोग पागल हो रहे हों। पूंछ सब कुछ चलाती है। जब आप स्वीकार करते हैं कि पूंछ व्यापार, निवेश और वित्त में सब कुछ चलाती है, तो आप महसूस करते हैं कि बहुत सी चीजों का गलत होना, टूटना, असफल होना और गिरना सामान्य है। यदि आप एक अच्छे स्टॉक पिकर हैं तो आप शायद आधा समय सही होंगे। यदि आप एक अच्छे बिजनेस लीडर हैं तो शायद आपके आधे उत्पाद और रणनीति के विचार काम करेंगे। यदि आप एक अच्छे निवेशक हैं तो अधिकांश वर्ष ठीक रहेंगे और बहुत कुछ खराब होगा। यदि आप एक अच्छे कर्मचारी हैं तो आपको कई प्रयासों और परीक्षणों के बाद सही क्षेत्र में सही कंपनी मिल जाएगी। और अगर आप अच्छे हैं, पीटर लिंच हमारे समय के सबसे अच्छे निवेशकों में से एक हैं। यदि आप इस व्यवसाय में बहुत अच्छे हैं तो आप दस में से छह बार सही हैं, उन्होंने एक बार कहा था। ऐसे क्षेत्र हैं जहां आपको हर बार परिपूर्ण होना चाहिए। उदाहरण के लिए, एक विमान उड़ाना। फिर ऐसे क्षेत्र हैं जहां आप लगभग हर समय कम से कम बहुत अच्छा बनना चाहते हैं। एक रेस्टोरेंट शेफ, मान लीजिए। निवेश, व्यापार और वित्त इन क्षेत्रों की तरह नहीं है। निवेशकों और उद्यमियों दोनों से मैंने जो कुछ सीखा है वो यह है कि कोई भी हर समय अच्छे निर्णय नहीं लेता है। सबसे प्रभावशाली लोग भयानक विचारों से भरे होते हैं जिन पर अक्सर कार्रवाई की जाती है। अमेज़न ले लो। यह सोचना सहज नहीं है कि किसी प्रमुख कंपनी में असफल उत्पाद लॉन्च सामान्य और ठीक होगा। सहज रूप से आपको लगता है कि सीईओ को शेयरधारकों से माफी मांगनी चाहिए, लेकिन सीईओ जेफ बेजोस ने कंपनी के फायर फोन के विनाशकारी लॉन्च के तुरंत बाद कहा, अगर आपको लगता है कि यह एक बड़ी विफलता है।
तो हम अभी बहुत बड़ी विफलताओं पर काम कर रहे हैं। मैंने कोई मजाक नहीं किया। उनमें से कुछ फायर फोन को एक छोटे से ब्लिप की तरह बनाने जा रहे हैं। अमेज़न के लिए फायर फोन पर बहुत सारा पैसा खोना ठीक है, क्योंकि इसकी भरपाई अमेज़न वेब सर्विसेज जैसी किसी चीज से होगी जो दसियों अरबों डॉलर कमाती है। बचाव के लिए पूंछ। नेटफ्लिक्स के सीईओ रीड हेस्टिंग्स ने एक बार घोषणा की थी कि उनकी कंपनी कई बड़े बजट की प्रस्तुतियों को रद्द कर रही है। उसने जवाब दिया, हमारा हिट अनुपात अभी बहुत अधिक है। मैं हमेशा कंटेंट टीम को आगे बढ़ा रहा हूँ। हमें अधिक जोखिम उठाना होगा। आपको अधिक पागल चीजों की कोशिश करनी होगी, क्योंकि हमारे पास कुल मिलाकर रद्द करने की दर अधिक होनी चाहिए। ये कोई भ्रम या जिम्मेदारी की विफलता नहीं है। वे इस बात की एक स्मार्ट स्वीकृति हैं कि Tails सफलता को कैसे आगे बढ़ाते हैं। प्रत्येक अमेज़न प्राइम या ऑरेंज द न्यू ब्लैक है जिसे आप निश्चित रूप से जानते हैं कि आपके पास कुछ जोड़े होंगे। यह सहज ज्ञान युक्त क्यों नहीं है? इसका एक कारण यह है कि अधिकांश क्षेत्रों में हम केवल तैयार उत्पाद देखते हैं, न कि वो नुकसान जो टेल सक्सेस उत्पाद का कारण बना। मैं टीवी पर जो क्रिस रॉक देख रहा हूँ वो प्रफुल्लित करने वाला निर्दोष है। हर साल दर्जनों छोटे क्लबों में प्रदर्शन करने वाला क्रिस रॉक ठीक है। यानी डिजाइन द्वारा कोई भी हास्य प्रतिभा इतनी चतुर नहीं है कि पहले से जान सके कि कौन से चुटकुले अच्छी तरह उतरेंगे। हर बड़ा कॉमेडियन अपनी सामग्री को बड़े वेन्यू में इस्तेमाल करने से पहले छोटे क्लबों में टेस्ट करता है। रॉक से एक बार पूछा गया था कि क्या वो छोटे क्लबों से चूक गए हैं। उसने जवाब दिया, जब मैं कोई दौरा शुरू करता हूँ तो ऐसा नहीं है कि मैं एरेनास में शुरुआत करता हूँ। इस आखिरी दौरे से पहले मैंने न्यू ब्रंसविक में इस जगह पर प्रदर्शन किया, जिसे स्ट्रेस फैक्ट्री कहा जाता है। मैंने किया लगभग 40 या 50 शो दौरे के लिए तैयार हो रहे हैं। एक अखबार ने इन छोटे क्लब सत्रों की रूपरेखा तैयार की। इसने नोट्स के पन्नों के माध्यम से रॉक थम्बिंग और सामग्री के साथ लड़खड़ाहट का वर्णन किया। मैं इनमें से कुछ चुटकुलों को काटने जा रहा हूँ, वे मिड स्किट कहते हैं। नेटफ्लिक्स पर मुझे जो अच्छे चुटकुले दिखाई दे रहे हैं, वे पूंछ हैं जो सैकड़ों प्रयासों के ब्रह्मांड से बाहर निकल गए हैं।
ऐसा ही कुछ निवेश में भी होता है। warrenbuffet की कुल संपत्ति या उनके औसत वार्षिक रिटर्न का पता लगाना आसान है, या यहाँ तक उनका सबसे अच्छा, सबसे उल्लेखनीय निवेश। वे वहीं खुले में हैं और वे वही हैं जिनके बारे में लोग बात करते हैं। अपने करियर में किए गए प्रत्येक निवेश को एक साथ जोड़ना बहुत कठिन है। कोई भी घटिया चुनाव, घटिया कारोबार, घटिया अधिग्रहण के बारे में बात नहीं करता। लेकिन वे बफे की कहानी का एक बड़ा हिस्सा हैं। वे पूंछ से चलने वाले रिटर्न के दूसरे पक्ष हैं। 2013 में बर्कशायर हैथवे के शेयरधारक बैठक में warrenbuffet ने कहा कि उनके पास अपने जीवन के दौरान 400 से 500 स्टॉक हैं और उनमें से 10 पर अपना अधिकांश पैसा बनाया है। चार्ली मुंगेर ने पीछा किया। यदि आप बर्कशायर के कुछ शीर्ष निवेशों को हटा देते हैं तो इसका दीर्घकालिक ट्रैक रिकॉर्ड काफ़ी औसत है। जब हम रोल मॉडल की सफलताओं पर विशेष ध्यान देते हैं तो हम इस बात को नज़रअंदाज कर देते हैं कि उनका लाभ उनके कार्यों के एक छोटे प्रतिशत से आया है। इससे हमारी अपनी विफलताएँ, नुकसान और असफलताएँ महसूस होती हैं जैसे हम कुछ गलत कर रहे हैं। लेकिन यह संभव है कि हम गलत हैं या बस एक तरह से सही हैं, जितनी बार स्वामी होते हैं। हो सकता है कि जब वे सही थे तो वे अधिक सही थे, लेकिन वे आपके जितनी बार गलत हो सकते थे। जॉर्ज सोरोस ने एक बार कहा था, यह महत्वपूर्ण नहीं है कि आप सही हैं या गलत हैं, लेकिन जब आप सही होते हैं तो आप कितना पैसा कमाते हैं और जब आप गलत होते हैं तो आप कितना खो देते हैं। आप आधा समय गलत हो सकते हैं और फिर भी भाग्य बना सकते हैं। हमारी आकाशगंगा में सौ अरब ग्रह हैं और जहाँ तक हम जानते हैं, केवल एक ही बुद्धिमान जीवन के साथ है। तथ्य यह है कि आप इस पुस्तक को पढ़ रहे हैं, यह सबसे लंबी पूंछ का परिणाम है जिसकी आप कल्पना कर सकते हैं। यह खुश होने की बात है। इसके बाद आइए देखें कि पैसा आपको और भी खुश कैसे कर सकता है।